हेलो दोस्तों, आपको जो स्क्रीन पर सवाल दिख रहा है ये ब्लड रिलेशन का सवाल है, ठीक है। तो इस तरह के सवाल जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं और आपके इस तरह से कॉम्पिटिटिव एग्जाम में देखने को मिलता है। खास करके आप लोगों को जो cmss का जो एग्ज़ाम है आप लोगों का मुख्यमंत्री छात्रवृत्ति योजना, उसमें भी इस तरह के सवाल देखने को मिलेगा। तो किस तरह से बनाते हैं चलिए देखते हैं। देखिए इस सवाल में जो आपसे कह रहा है कि एक पुरुष का परिचय देते हुए एक महिला ने कहा कि उसकी पत्नी मेरे पिता की इकलौती बेटी है, वह पुरुष महिला से कैसे संबंधित है। इस तरह के सवाल को बनाने के लिए क्या करना होता है कि आपको वहाँ पे थोड़ा सा लिखना होता है, डायग्राम बनाना होता है। किस प्रकार से देखिए, एक पुरुष का परिचय देते हुए महिला, तो आप क्या कीजिए यहाँ पर एक महिला को बना दीजिए, ठीक है। एक महिला, इसको मान लीजिए कि ये महिला है, ठीक है, इस तरह से नोट कर दीजिए। महिला, महिला ने आ, कहा कि उसकी पत्नी पुरुष ही है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पर एक पुरुष है, यहाँ पे क्या है, एक पुरुष है। महिला कह रही है कि ये जो पुरुष है इसकी जो पत्नी है, इसकी पत्नी जो है, इसकी पत्नी, ये जो पत्नी है इसकी, मेरे पिता की, यानी इसका जो पिता है, इसका जो पिता है, इसके पिता की इकलौती पुत्री है, है ना, एकलौती यानी जो इसका पिता होगा उसकी एकलौती पुत्री। तो ये खुद अपने बारे में कह रही है। किसके बारे में कह रही है? खुद अपने बारे में कह रही है कि उसके पिता की एकलौती पुत्री है ना, एकलौती बेटी है, वह पुरुष महिला से कैसे संबंधित है? तो वह पुरुष जो है वो महिला का क्या है, पति है। क्या है? पति है, ठीक है। समझ में आ गया आप लोगों को? एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं कि एक पुरुष का परिचय करते हुए ये जो महिला है ना, एक पुरुष के बारे में कह रही है कि इसकी जो पत्नी है, इसकी जो भी पत्नी होगी, इसके पिता की इकलौती बेटी, तो इसके पिता की इकलौती बेटी वो खुद है, तो वो खुद अपने बारे में कह रही है, तो वो पुरुष महिला से कैसे संबंधित है? तो वो उसका क्या है, पति है, ठीक है। समझ में आ गया आप लोगों को? नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। अब आप लोगों को एग्जाम में इस तरह के सवाल भी देखने को मिल सकता है कि निम्नलिखित जानकारी को पढ़िए और प्रश्नों को उत्तर देना है। पी क्यू का प्लस का अर्थ होता है कि पी क्यू की बेटी है। इस तरह के सवाल को देखिए कैसे समझते हैं। ये जो पी प्लस क्यू आप देख रहे हैं ना, इसका अर्थ है कि पी क्यू की बेटी है, पी क्यू की बेटी है, यानी आपको समझना है कि इधर वाला जो है वो बेटी है और इधर वाला उसका बाप है, ठीक है, बाप या माँ कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे क्लियर नहीं किया गया है, ठीक है ना। पी क्यू की क्या है, बेटी है, ठीक है, तो पी क्यू की बेटी है। उसके बाद पी गुना क्यू का अर्थ होता है कि पी क्यू का बेटा है। ये जो है गुना में अगर रहेगा तो ये इसका बेटा हो जाएगा, ये ठीक है, अभी तक ये बेटी थी लेकिन गुना में रहेगा तो बेटा हो जाएगा। पी माइनस क्यू का अर्थ होता है कि पी क्यू की पत्नी है, और ये जो है पी जो है फिर पत्नी बन जाएगी अगर माइनस में रहेगा तो क्यू की, ठीक है। अब आपको देखना है यहाँ पे क्या कह रहा है, इस सवाल को ध्यान से देखिए। इसमें कह रहा है कि आपको बताना है कि ए माइनस बी गुना सी माइनस डी के लिए निम्न में से कौन सा विकल्प जो है वो सही नहीं है, ठीक है। तो डी सी का पति है, अब आपको देखना है कि डी जो है वो सी का पति है, तो यहाँ देखिएगा डी सी का पति है, यानी कि उल्टा हम कह सकते हैं कि माइनस में अगर है तो सी डी की पत्नी है, तो माइनस वाला यहाँ है तो माइनस में पी क्यू की पत्नी है, यानी इधर वाला पत्नी है और यहाँ पर भी इधर वाला पत्नी है, यानी ये ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। दूसरा देखिए कह रहा है कि बी सी की बेटी है, तो बी बी सी की बेटी है, यानी गुना में अगर रहेगा तो ये बी जो है इधर वाली की बेटी बन जाएगी, तो गुना में है पी क्यू का बेटा बन रहा है, यानी इधर वाला बेटा बन रहा है, बेटी नहीं बन रहा है, तो ये वाला ऑप्शन गलत हो गया। तो इसी प्रकार से आपका ऑप्शन नंबर दो आंसर हो जाएगा। ठीक है, समझ गए आप लोग। तो इस तरह से अगर आपको एग्जाम में सवाल दिखे तो आपको इसी प्रकार से उसको हल करना है।